Africa महाद्वीप क्यों दो हिस्सों में टूट रहा है? क्या Africa में नए ओशियन का जन्म होगा? केन्या में क्यों बड़ी बड़ी दरारें पड़ रही हैं? और क्या ये सिर्फ Africa में हो रहा है? क्या भारत इस एस्पेक्ट में बिल्कुल सेफ है? क्या इन सब के पीछे climate change है? नमस्कार, this is G S Tripathi, welcome to the Bharat stance. Recently आपने बहुत से आर्टिकल्स देखे होंगे कि Africa दो हिस्सों में टूट रहा है और इवेंचुअली इससे एक नए ओशियन का जन्म होगा। इससे होगा ये कि Africa महाद्वीप के चौवन कंट्रीज अलग हो जाएंगे, जिसे आप इवन गूगल मैप में भी देख सकते हैं। अगर स्प्लिट होने का यही पैटर्न रहा तो केन्या, सोमालिया, इथोपिया और तंजानिया Africa महाद्वीप से बिल्कुल अलग हो जाएंगे। ज्योग्राफिकल रिसर्च लेटर्स की रिपोर्ट के अनुसार जाम्बिया और युगांडा जैसे लैंडलॉक देशों की अपनी कोस्टलाइन हो जाएगी। तो सवाल यह है कि ये सब हो क्यों रहा है? इसको समझने के लिए सबसे पहले रिफ्टिंग को समझना होगा। डाइवर्जेंट plate boundary के कारण जब एक tectonic plate दो या दो से अधिक tectonic plates में टूट जाती है तो इसे रिफ्टिंग कहा जाता है। अब आप कहेंगे कि ये डाइवर्जेंट plate boundary और tectonic plates क्या होती हैं? पृथ्वी की आउटर सेल बड़े-बड़े टुकड़ों से मिलकर बनी होती है, इसे ही tectonic plates कहा जाता है। ये प्लेट्स बड़े और अनयूजुअल शेप के हो सकते हैं। वहीं पृथ्वी के इनर सेल में कन्वेक्शन वेव्स की वजह से जब दो प्लेट्स अपोजिट डायरेक्शन में मूव करती हैं तो यह डाइवर्जेंट बाउंड्री कहलाता है। और यही डाइवर्जेंट बाउंड्री जब ओशियन के अंदर होती है तो वहां ओशनिक प्लेट्स बन जाती हैं, जिससे एक नया ओशियन क्रिएट होता है। इसको समझने के बाद अब बात करते हैं Africa क्यों दो हिस्सों में टूट रहा है। तो रिपोर्ट्स के अनुसार जैसा 2005 में हुआ था, जब इथोपिया के डेजर्ट में छप्पन किलोमीटर लंबा क्रैक डेवलप हो गया था, वैसा ही रिफ्ट इस समय केन्या में भी डेवलप हो रहा है, जो कि Africa महाद्वीप के दो हिस्सों में टूटने का मेन रीजन है, क्योंकि ओशियन के निचले हिस्से में सेम टाइप की रिफ्ट डेवलप हो रही है। ये crack basically African Nubian plate, Arabian plate और अफ्रीकन सोमाली प्लेट के बॉर्डर पर डेवलप हो रही है। और ये रिफ्ट वैली उत्तर में गल्फ ऑफ अडेन से लेकर दक्षिण में जिम्बाब्वे तक 3000 किलोमीटर फैला हुआ है। यही Africa महाद्वीप को नूबियन और सोमाली प्लेट्स में डिवाइड कर रहा है, जिससे Africa दो हिस्सों में टूट जाएगा। अगला सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा कब होगा? तो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग Africa को दो हिस्सों में टूटने में कम से कम 5 मिलियन ईयर्स का समय लगेगा, क्योंकि जीपीएस ट्रैकिंग से ये पता चला है कि अरेबियन प्लेट्स अफ्रीकन प्लेट से 1 इंच पर ईयर के रेट से अलग हो रही हैं। अच्छा, आपको नहीं लगता कि अगर यही सब कुछ Africa के बजाय यूरोप या फिर अमेरिका में हुआ होता, तब भी क्या हम यही बात करते कि आज नहीं बल्कि 5 मिलियन बाद ऐसा कुछ होगा?
यूरोप अमेरिका ना सही, लेकिन एशिया में तो हो रहा है। दुनिया की सबसे मुस्लिम पॉपुलेटेड कंट्री, मैं बात कर रहा हूं Indonesia की। Indonesia अपनी कैपिटल को Jakarta से शिफ्ट करके nusantara लेके जा रहा है। nusantara Borneo island के ईस्ट Kalimantan प्रोविंस में पड़ता है, जो कि Jakarta से 1000 किलोमीटर की दूरी पर है। Jakarta जावा आइलैंड में है। तो Indonesia ये खुशी खुशी तो कर नहीं रहा, क्योंकि इसके लिए उनको 10.5 मिलियन लोगों को शिफ्ट करना होगा। तो सवाल यह है कि फिर शिफ्ट कर ही क्यों रहा है? रिपोर्ट्स के अनुसार Jakarta 2050 तक पूरी तरह से डूब जाएगा। अभी आपके सामने एक सैटेलाइट इमेज है जिसमें आप देख सकते हैं कि उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक जावा आइलैंड जिस पर Jakarta स्थित है कितना सिंक हुआ है। वहीं इसके कंपेयर में 2010 से 2015 तक के बीच में दो इंच पर ईयर के रेट से डूब रहा है। आप देख सकते हैं कि दोनों टाइम पीरियड में जो सबसे बड़ा अंतर है वह है रेड डॉट्स का। Number of red dots have significantly increased during this period. Red dots का मतलब है जब सिंकिंग रेट दो इंच पर ईयर से ज्यादा का हो। तो इसको समझने के लिए आपको कोई साइंटिस्ट होने की जरूरत नहीं है कि अगर सिंकिंग रेट यही रहता है तो Jakarta 2050 क्या उससे भी पहले डूब सकता है। फिलहाल तो इंडोनेशियन गवर्नमेंट 40 मिलियन डॉलर खर्च करके सी वॉल बना रही है, जो कि गरुड़ शेप का होगा। garun Indonesia का नेशनल बर्ड है। यही बात मुझे Indonesia की सबसे अच्छी लगती है कि ये अपने रूट्स को भूले नहीं हैं। इसीलिए इन्होंने अपने नए कैपिटल का नाम nusantara रखा है, जिसका मतलब होता है आर्किपेलागो या फिर द्वीप समूह। ये Indonesia के नए कैपिटल का प्रपोज्ड प्रेसिडेंशियल पैलेस है, जो कि गरुड़ शेप का होगा। nusantara नाम रखने के पीछे एक हिस्ट्री है जो भारत से बिलोंग करती है। इस nusantara द्वीप समूह ने मजापहित empire के दौर में अपना शेप लिया था। उस समय इस empire के राजा हयम उरुक एक हिंदू थे और उनके प्रधानमंत्री का नाम था गजाहमद। ऐसा कहा जाता है कि गजाहमद ने प्रतिज्ञा ली थी कि जब तक वे पूरे nusantara को मजापहित empire में मिला नहीं लेते तब तक स्पाइसी फूड नहीं खाएंगे। और उन्होंने ऐसा किया भी, क्योंकि उन्होंने प्रेजेंट टाइम के Malaysia, Singapore, Brunei, South Thailand और साउथ वेस्ट फिलीपींस के एरियाज को जीत कर nusantara को बनाया था। इसीलिए गजाहमद को Indonesia में नेशनल लीडर का दर्जा प्राप्त है। शायद इसीलिए आपको आज भी बहुत सारे हिंदू देवी देवताओं के मंदिर पूरे Indonesia में मिल जाएंगे। Indonesia में केवल 1.7% ही हिंदू पॉपुलेशन है, फिर भी आपको यहाँ रामलीला देखने को मिल जाएगी। बहुत कम ही लोगों को पता है कि Indonesia की एयरलाइन का नाम garun Indonesia है। तो ऐसे हेरिटेज वाले कंट्री की कैपिटल का सिंक होना पूरे ह्यूमैनिटी के लिए कभी सही नहीं हो सकता।
जहाँ climate change की वजह से एक देश को अपनी कैपिटल शिफ्ट करनी पड़ रही है, वहीं पूरी दुनिया को अपना राज्य समझने वाले अमेरिका के लिए climate change जैसी कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती है। वो न सिर्फ पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड से बाहर हो जाता है, बल्कि कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए कोई ठोस काम करता दिखता नहीं। ये सभी वेस्टर्न कंट्रीज कितने हिप्रोकेट हैं, इसे आप इस डेटा से समझ सकते हैं। आप साफ देख सकते हैं कि भारत और चाइना जितना कार्बन एमिशन करते हैं, उसका सात गुने के बराबर का कार्बन एमिशन अकेले कनाडा करता है। दुनिया को ज्ञान देने वाला अमेरिका अकेले ही भारत का 25 गुना ज्यादा कार्बन एमिशन करता है। करते ये लोग हैं और भुगतना Indonesia जैसे देशों को पड़ता है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि climate change की मार सिर्फ Indonesia तक ही सीमित है, हमारे भारत के ऊपर थोड़े ना इसका कोई असर है, तो रुकिए। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित आठ मठों में से एक उत्तराखंड का ज्योतिष मठ अब डूब रहा है। यहाँ के लगभग 600 घरों में सड़कों पर क्रैक्स देखे जा सकते हैं। इसीलिए गवर्नमेंट ने इसे लैंड सब्सिडेंस जोन घोषित कर दिया है। अब आप सोच रहे होंगे ये लैंड सब्सिडेंस क्या होता है। लैंड सब्सिडेंस नेचुरल कॉजेज जैसे tectonic movement, melting of ice sheets और ह्यूमन एक्टिविटीज जैसे रिसोर्स एक्सट्रैक्शन, इंफ्रास्ट्रक्चर लोड या फिर दोनों के कारण हो सकता है। दोनों हो या ना हो, लेकिन एक बात तो कंफर्म है और वो है नेचुरल कॉज, जिसके लिए हम ह्यूमंस ही रिस्पॉन्सिबल हैं। लैंड सब्सिडेंस भारत के लिए नया नहीं है। स्टडीज के अकॉर्डिंग 2014 से 2016 के बीच में दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास कपासरा का जो एरिया है, वहां 11 सेंटीमीटर पर ईयर के रेट से यहाँ की जमीन सिंक हो रही थी, जिसका मेन रीजन था लैंड सब्सिडेंस। इसी लैंड सब्सिडेंस की वजह से फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक्स भी आते हैं और यही अर्थक्वेक्स क्रैक को डेवलप करते हैं, जो कि एक मेन रीजन बनता है किसी एरिया के सिंक होने का। रिपोर्ट्स बताती हैं कि 2040 तक लैंड सब्सिडेंस का इंपैक्ट दुनिया के 8% लैंड पर होगा, जिससे 1.2 बिलियन लोगों को इसका सीधा सीधा नुकसान होगा। इन्हीं रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग लैंड सब्सिडेंस का सबसे ज्यादा इंपैक्ट एशिया पर होगा। एशिया के लगभग 86% पॉपुलेशन लैंड सब्सिडेंस का शिकार हो सकती है और इसको आप अभी से देख सकते हैं। Ahmedabad जैसे शहर भी धीरे-धीरे सिंक हो रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि हम ह्यूमंस इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो इसको दो लेवल्स पर कंटेन किया जा सकता है। पहला है गवर्नमेंट लेवल पर। गवर्नमेंट को ये इंश्योर करना चाहिए कि कोई भी सिटी ओवर पॉपुलेटेड ना हो। इसके लिए शहरों के साथ साथ गांवों को भी डेवलप करना होगा, जिससे कि गांव से शहरों की ओर होने वाले माइग्रेशन को रोका जा सके। वहीं शहरों में ग्राउंड वाटर पंपिंग को कंटेन करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये आगे चलकर Sinking का एक मेन रीजन बनता है।
वहीं पहाड़ों में होने वाला डेवलपमेंट नेचर को ध्यान में रखकर किया जाए, जिससे वहाँ का इकोसिस्टम ना बिगड़े। जो हम ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवेज बना रहे हैं, उनके किनारे किनारे या फिर दोनों लेंस के बीच में पेड़ पौधे लगाने चाहिए। तो ये तो ये हुआ कि गवर्नमेंट अपने लेवल पर क्या कर सकती है। अब बात करते हैं कि हम नॉर्मल लोग अपने लेवल पर क्या कर सकते हैं। तो हमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस हर कोई अपने लाइफ में अगर एक पेड़ भी लगा देता है तो आपने ह्यूमैनिटी के लिए बहुत कुछ कर दिया। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपके घर में किसी बच्चे के जन्म होने पर एक पेड़ लगाएं और उसे भी अपने बच्चे जैसा पाल पोस के बड़ा करें, क्योंकि उस बच्चे को सच में जिंदा रखने के लिए जो चीज़ चाहिए वो सिर्फ एक पेड़ ही दे सकता है। मैं बात कर रहा हूँ ऑक्सीजन की। इसी नोट पे हम इस वीडियो को समाप्त करेंगे, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपके क्या सजेशंस हैं ह्यूमैनिटी को बचा के रखने के लिए। Feel free to comment. Thanks for watching.